राजधानी लखनों से 60 जिला बाराबंकी वैसे तो कभी अफ्हीम के लिए परसिद हुआ करता था लेकिन अब यहाँ खाने पीने की चीजे भी काफी मसूर है बाराबंकी में कई ऐसी दुकाने हैं जो कुलफी और सेक्थ के लिए काफी मसूर है 12 की जिले में ऐसा ही एक इस्टाल राजस्थानी फालूदा कुल्फी का स्वाद लोगों को दूर दूर से अपनी तरफ ठीच लाता है 12 की जिले के रिलेश्टेशन के इलाके में ये फेमस राजस्थानी फालूदा कुल्फी का इस्टाल है इस्टाल के मालिक कैलाज गुर्जर के पापा ने 15 साल पहले ये काम सुरू किया था आज वही काम कैलाज गुर्जर कर रहा है और लोगों को वही स्वाद दे रहा है जहां फालूदा कुलफी का स्वाद लोगों को दूर दूर से अपनी तरफ खीच लाता है वहीं राजस्थ खानी फालूदा कुल्फी के इस्टाल पर बेतरीन वराइटी की कुल्फी और फूर्ट सेख मिलती है इसके अलावा शेक में पढ़ने वाली आइसक्रीम स्वाद में चार चांड लगा देती है करमी का मौसम होने के चलते यहां फालूदा कुल्फी खाने वालों की लाइन के लिए साफ सफाई का सबसे ज़्यादा ध्यान रखते हैं वा फालूदा कुल्फी एकदम तरूताजा दूस से बनाते हैं इसके अलावा उसमें आइसक्रीम चेरी और कई तरह के फ्लेवर भी डालते हैं इसके अलावा फालूदा कुल्फी में पढ़ने वाली ड्राइव और रुखावजा भी कस्टमर को काफी मज़े देता है। उनोंने बताया कि उनके पास शेहर के अलावा और कई जिले के लोग भी अक्सर आते हैं। वहीं फालूदा कुल्फी का मजा लेने वाले ग्रहकों ने बताया कि वह अक्सर यहां आते हैं। उनको यहां फालूदा कुल्फी का स्वाद काफी पसंद आता है और से अच्छा बनाते हैं और इनकी जो कुल्फी का स्वाद है वो भी अलग है इसलिए हम लोगों को इनकी फालूदा कुल्फी का टेस्ट अच्छा लगता है इसलिए हम लोग खाने आते हैं क्या खासियत है और तपसे बना रहे हैं यह कुल्फिय आश्क्रिम का काम हमारे मतलब पहले पापा करते थे जो अब वो बुज़र को तब वो मतलब काम नहीं करते उन्हें को काम को मतलब हम आगे बड़ा गए हैं नहीं करते हैं हम राजिस्तान से राजिस्तान बेल वड़ा कब से यहां लगा रहे हैं अब कब से आप ही नहीं पहले पापा करते तो करुब यहां पंद्रा भी सार का अथा क्या काम अब हम ही करने लगे साथ में वापत क्या पासियत हैं या की कुल्फी में क्या कि हमारी एकुछ उती है जो कंड़ा एक बार खाएगा तो दुबार मनलब कुल्फ लगती लगती है और साभी वक्त यादा खानी आते हैं तो इसमें कि गर्मी का मुसम तो आदमी को ठंडा ची है वह ठंडा खाने के लिए मतलब कभाए बादाम शेक बनाते हैं आशक्राम बनाते हैं तो कुल्दी ऑफ में Mexico में बंती है आप तो कहां कहां से लोग खाने आते हैं यह तो सब दूर दूर के लोग आने के लिए खान जो कि एक बार कोई खाएगा तो अगर निकले गए इस रूट से तो वह खा कर गए जाता है कि मुझे एमेश खान कहते हैं वाश आप यहां क्या खाने आए यह तेला लगा हुआ है देवाद फालुदा कुल भी अच्छा तब से आप क्या खा रहे हैं क्या स्वाद है और इसका वेतर है जो पहले 25 साल प्ले स्वाद था वही स्वादाड जी आप तब से खा रहे हैं इन अब पहले जो फिलिवर ना वही फिलिवर आज भी है और नेटवर्क है इनका बहुत बड़ा हर जगा पूरे उप्तरपंदेश के पूरे भारत के हर शहर में तो पाया जाते हैं तो इसके किस तरह क्या तो अलग क्वालिटी क्या अलग है और जगा भी आपने खाय होगा इ इनकी क्वालटीलाग है दूसरों क्वालटीलाग वहार इसकिसंसिर सर्मार पालवदा खिरन ऊंतरप्री मे क्या एसी क्वालटी है जो लोग यहां पर खाने आते हैं वहकर कापी लिए हैं जमारी हो काफी जिदा यह 502-4 ग्याही तरीकर से देतना हां वापी अच्छी क्व इनके खिराने के क्वालिटी अतीने अच्छी है कि बढ़िया प्यार से देते हैं और वहां लोगों के आजाओ भीड काफी लगी होते हैं लेकिन टाइम नहीं मिलवाता है यहां आराम से खाईए बढ़िया से प्रियम भाव से खिलाते हैं